हटिया में करीब 6000 दुकानें संचालित हैं, जबकि सूत्र की माने तो निगम द्वारा महज 600 दुकानें ही आवंटित की गई हैं, जबकि करीब 6000 दुकानें संचालित होती हैं। वहीं 600 लोगों का ही निगम द्वारा रसीद कटता है और इसका राजस्व निगम को मिलता है। बता दें कि करीब 5 रुपए स्क्वायर फीट के हिसाब से रसीद काटी जाती है और एक दुकान लगभग 10 से 12 का होता है। कुल मिलाकर एक दुकान करीब 500 रुपए स्क्वायर फीट का हुआ तो एक दुकान से निगम को हर महीने 2500 रुपए राजस्व की प्राप्ति होती है। कुल मिलाकर हर महीने हटिया के 600 दुकानों से निगम को 15 लाख रुपए के राजस्व की प्राप्ति होती है। अब हर महीने 5 रुपए स्क्वायर फीट लेने की एवज में निगम को सुविधाओं के लिए दुकानदारों को बिजली, सफाई और पार्किंग की व्यवस्था करनी होती है, लेकिन इन सब के नाम पर निगम दुकानदारों से गेम खेलता है और किसी प्रकार की कोई व्यवस्था नहीं देता। सुनते हैं दुकानदारों की।
पूर्व नगर निगम में नगर निगम द्वारा करीब 1000 से ज़्यादा दुकान आवंटित किया गया है और सारे लोग भाड़ा देते हैं, लेकिन इस भाड़ा देने के बदले में जो हम लोग को सुविधा चाहिए नगर निगम से वो एकदम नगण्य है। हम लोग इस मामले में नगर आयुक्त महोदय से कई बार भेंट किए हैं कि सर हम लोग को लाइट का व्यवस्था नहीं है। जब जाते हैं ज्ञापन देते हैं, सर बोलते हैं लाइट 2 दिन में लग जाएगा, 3 दिन में लग जाएगा, लेकिन आज तक लाइट नहीं लगा है। रात के समय में यहाँ आइएगा तो काफ़ी अंधकार रहता है, पानी का भी कोई व्यवस्था नहीं है, एक यहाँ पर सुचारू रूप से टॉयलेट की व्यवस्था नहीं है, ढेर सारा यहाँ पर कस्टमर लोग आता है, किसी को कुछ चीज़ का व्यवस्था नहीं है, पार्किंग का सुविधा नहीं है, पार्किंग का जगह पर वहाँ पर अलॉटमेंट कर दिया गया है। पीछे में नगर आयुक्त महोदय खुद इस जगह का निरीक्षण करके बोले थे कि यहाँ वेंडिंग जोन बनाएंगे, लेकिन वेंडिंग जोन के जगह पर वहाँ पर टावर लगा दिया गया है। समझ में नहीं आ रहा है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। पार्किंग नहीं रहने की वजह से क्या होता है कि जितनी भी गाड़ियाँ हैं, मोटरसाइकिल, सब रोड में लगती है, जिसके वजह से यहाँ पर रोड जाम रहता है। जो रोड जाम का समस्या पार्किंग का वजह मेन है। अगर पार्किंग हम लोग को मिल जाए तो रोड जाम का समस्या से काफ़ी हद तक हम लोग को छुटकारा मिल जाएगा। कुछ सुविधा नहीं मिल रहा है, टैक्स भाड़ा जो भी एक और हम लोग को जो कमर्शियल जो कौन टैक्स का होल्डिंग टैक्स के लिए, होल्डिंग टैक्स नहीं, नगर निगम का क्या है trade licence, sorry trade licence जो है, ट्रेड लाइसेंस के लिए यहाँ ट्रेड लाइसेंस का सब कोई पैसा दिया है, सबका ट्रेड लाइसेंस इशू भी हो गया, लेकिन ट्रेड लाइसेंस का जो लाइसेंस होता है वो नहीं मिल रहा है। जब हम लोग जाते हैं तब बोलता है कि अगले बार मिलेगा, पिछले बार मिलेगा, मतलब सुविधा नहीं दिया जा रहा। हम लोग चाहते हैं कि पैसा दे करके ट्रेड लाइसेंस लें, लेकिन ट्रेड लाइसेंस इशू नहीं हो रहा है।
इसके बारे में हमको जानकारी नहीं है। नगर निगम का तो लोग नहीं वसूलते हैं, लेकिन कुछ दूसरे लोग जो आउटसाइडर लोग वो लोग वसूलते हैं फुटपाथ पर वो।
जो फुटपाथ पर लगाते हैं, जो अवैध रूप से लगाते हैं।
हाँ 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 हाँ, नगर निगम वसूल नहीं करता है, लेकिन दूसरा कोई वसूल करता है।
अच्छा, तो जो अवैध रूप से जो दुकानें हैं सड़कों पर, वो लगभग कितना होगा?
वो भी 500 है, 500 है। यहाँ से लेकर हीरापुर बजरंगबली के मंदिर से लेकर पार्क मार्केट तरफ चले जाइए, कितना खुमचा उमचा लगा हुआ, सब अवैध रूप से पैसा लिया जा रहा है ढेर सारा। और नगर निगम को भी मालूम है कौन पैसा लेता है।
तो क्या निगम लेता है या कोई अन्य लोग?
नहीं, निगम नहीं लेता है, अन्य लोग लेते हैं। हाँ।
निगम के द्वारा सुविधा क्या है, यहाँ साफ सफाई का सुविधा नहीं है। सबसे बड़ा समस्या तो यहाँ शौचालय का है। इतना सारा दुकान होने के बावजूद अगर बाथरूम जाना किसी को तो उसके लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम है।
कई सारी महिला कस्टमर भी यहाँ पे आती है, तो
महिला कस्टमर का तो छोड़िए, पहले जो दुकानदार है उसका प्रॉब्लम है, महिला कस्टमर का तो है ही, तो उसका सोल्यूशन होना चाहिए।
पानी बिजली का क्या कुछ सुविधा है यहाँ पे?
पानी बिजली का तो सब जानता है क्या स्थिति रहता है। उसके लाइट वगैरह भी नहीं है। पूरा मार्केट इतना बड़ा मार्केट है, कहीं लाइट नहीं है। निगम के द्वारा जो लाइट होना चाहिए।
पार्किंग का क्या व्यवस्था है?
पार्किंग दो आंगन बना हुआ है यहाँ, लेकिन पार्किंग ख़त्म है। सभी जगह अवैध रूप से दुकानें लगी हुई हैं, पार्किंग का कोई व्यवस्था नहीं है। सभी गाड़ी जहाँ तहाँ खड़ा रहता है, जिसके वजह से बाहर से जो भी कस्टमर आता है रोड से ही घूमकर वापस चला जाता है।
है ना।
गाड़ी खड़ा करने का जगह नहीं है। रोड में जो मिला मिला, अंदर बहुत लोग कम ही आते हैं।
तो अवैध रूप से जो दुकानें लगी है उससे भी आप लोग को काफ़ी दिक्कत होती होगी
तो पार्किंग का व्यवस्था ही नहीं है तो दिक्कत होगी।
कि कस्टमर का आना जाना नहीं होता होगा, पार्किंग का नहीं होने से
बहुत कम हो गया है। पार्किंग का व्यवस्था नहीं रहने से दुकानदार को बहुत दिक्कत हो रहा है, कस्टमर का आवागमन बहुत कम हो गया है। तो इसका सुविधा निगम से चाहते हैं हम लोग, और क्या।
कई बार आप लोगों ने पत्राचार के माध्यम से निगम को भी कहा है।
हम लोग तो बहुत बार सूचित भी किए हैं, चैम्बर के माध्यम से भी अवगत कराया गया है, लेकिन कोई सुविधा प्रदान नहीं हुआ अभी तक।
अप्रॉक्स 1000 दुकानें हैं।
अच्छा, अवैध रूप से कितने दुकानें यहाँ पे लग रही है?
अवैध रूप से करीब करीब 500
फुटपाथ पे लग रहा है, तो जाम की समस्या बनती होगी।
फुटपाथ पे लगते हैं। एकदम आए दिन जाम की समस्या बनी रहती है। मतलब सामने एसडीओ साहब का एसडीएम आवास भी है, उनके द्वारा भी कई बार ऐसा किया गया है कि नहीं यहाँ से जाम की समस्या को, मतलब उनके द्वारा भी साफ़ सफाई किया गया, लेकिन ऐसा कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। आए दिन जाम की समस्या, उसके वजह कस्टमर फ्लो भी बहुत कम हो गए हैं। कस्टमर भी आना नहीं चाहते हैं, चूँकि या तो रोड पे गाड़ी लगाएंगे तो जाम होगा, रोड पे गाड़ी नहीं लगाएंगे तो लगाने जाएंगे कहाँ। निगम की सुविधा के बारे में क्या बोले आपको कि आज से करीब 6 महीना पूर्व एक इंजीनियर रिक्रूट किए गए थे निगम के द्वारा, और निगम से फ़ोन आया कि हम इंजीनियर भेज रहे हैं, आप लोग सर्वेक्षण करा लीजिए, जहाँ जहाँ आप लोग को लाइट लगवाना है लाइट लगवा लीजिए। तो उन्होंने मुझे एक लेटर दिखाया जिसमें एक हाई मास्ट था, और 70 वाट के करीब 40 लाइट थे, स्ट्रीट लाइट। उन्होंने बोला कि सर मैं आपको ला के दे दूंगा और आपका जो मिस्त्री है वो भी दे दूंगा, अपने हिसाब से ज़रूरत के हिसाब से आप लगवा लीजिएगा, ये निगम के द्वारा आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। इस बात को हुए करीब 6 महीने से ऊपर हो गए। उसके बाद दो दो बार हम लोगों ने नगर आयुक्त से बात की इस मुद्दे पर, कोई मतलब पॉजिटिव रिपोर्ट नहीं मिला हम लोग को।
पार्किंग की क्या व्यवस्था है यहाँ पे?
पार्किंग के लिए तो अनेकों बार हम लोग कंप्लेन किए, अनेकों बार बोले, लेकिन कोई सुविधा नहीं दिया जा रहा है, ना पार्किंग का ना शौचालय का। सबसे बुरा तो तब लगता है कि जब लेडीज़ आती है, लेडीज़ पूछती हैं कि हाँ बाथरूम कहाँ है, तो उनको बता नहीं पाता कि हाँ बाथरूम कहाँ है। उसके बाद भी बहुत दूर से, पलानी से, ढोकरा से लेडीज़ लोग सब्जी बेचने आती हैं यहाँ पे। सबसे निगम प्रतिदिन 10 रुपये करके लेता है। उन लोग को जब शौचालय जाना होता है, हाँ जो मार्केट के अंदर में लगाते हैं, मार्केट के अंदर में प्रांगण में, तो जब उन लोग को शौचालय जाना होता तो बेचारे लोग 4 दुकान फांग करके पीछे में जाती हैं, एक नाला है उस पर जाती हैं।
जो फुटपाथ पे लगाते हैं।
उन लोगों को पता है कि यहाँ जाना हम लोग के लिए सेफ नहीं है, फिर भी लोग वहाँ जाते हैं, कोई विकल्प नहीं है उन लोगों के पास। वहाँ उसी रास्ता से 10 बार लोग आते हैं, 10 बार लोग जाते हैं, मजबूरी उन लोग के साथ, लोगों के कोई जगह ही नहीं है। बस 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 मतलब मान लीजिए कि अगर आपका भाड़ा 5 साल का बकाया है तो आप पे ऐसा जबरन मतलब दबाव डाल देंगे कि आप दीजिए, नहीं तो 10% का इंटरेस्ट लगेगा, पेनल चार्ज लगेगा, ये लगेगा, वो लगेगा, नहीं तो सील कर दिया जाएगा, ऐसा तक भी बोला जाता है। लेकिन आपको सुविधा के नाम पे कुछ नहीं।
निगम के द्वारा कितने दुकानों के यहाँ पे आवंटित किया गया?
ये 500 से ज़्यादा ही दुकान है जो आवंटित है।
अवैध रूप से कितने दुकानें लगा?
अवैध रूप से तो देखिए सारा रोड ही भरा पड़ा है, उसके बारे में तो मैं नहीं बता पाऊँगा, आप निकलेंगे तो आपको पता चल जाएगा, जिसके कारण भी जाम ज़्यादा लगता है यहाँ पे। और सबसे बड़ी परेशानी यहाँ जाम की है। शाम को तो पैदल चलना भी मुश्किल हो जाता है यहाँ पे, जो स्थिति है।
अच्छा, निगम जिस दुकान को आवंटित किया उसे तो टैक्स वसूलती है पैसा?
बिल्कुल बिल्कुल, टैक्स तो वसूला ही जाता है और जिनका लेट होता है उनसे एक्स्ट्रा चार्ज भी वसूला जाता है, उसमें कोई रियायत नहीं है।
तो मान लीजिए निगम इसको आवंटित किया, उससे तो पैसा वसूल है, लेकिन जो अवैध रूप से लगा हुआ क्या उनसे ही पैसा वसूलती है?
हाँ देखिए, वसूली तो होती है, अब ये वसूली कौन करते हैं इसके बारे में तो प्रॉपर जानकारी नहीं दे पाऊँगा, लेकिन हाँ वसूली तो उनसे भी होती है।
पैसा सुविधा के नाम पर क्या कुछ है?
सुविधा के नाम पे तो देखा जाए तो कुछ भी नहीं है यहाँ पे। एक शौचालय, अब आज देखिए धनबाद का सबसे पुराना मार्केट है, यहाँ पे एक शौचालय तो होना ही चाहिए कम से कम।
पानी, बिजली, सफाई,
एक निगम के द्वारा बना भी था तो वहाँ ताला ही लटका हुआ है, रख रखाव के उसमें सब खत्म हो गया। तो एक शौचालय कम से कम यहाँ पे होना चाहिए था, एक पार्किंग की व्यवस्था होनी चाहिए। धनबाद का सबसे पुराना बाज़ार है और सबसे बिजी बाज़ार है, तो ये सब जो मूलभूत है वो सब चीज़ तो होनी ही चाहिए यहाँ पे, जो कि निगम के द्वारा बिल्कुल भी जिसके बारे में ध्यान नहीं दिया गया है, और आगे भी ध्यान दे दे तो अच्छी बात है।
पानी बिजली के लिए बात करें तो
बिजली की तो देखिए व्यवस्था भी ख़राब है ही अभी। जैसे ही गर्मी शुरू होती है तो यहाँ पे तो बिजली का रोना हो जाता है, शाम को दुकानदारी करना मुश्किल हो जाता है।
नहीं, निगम के द्वारा से यहाँ पर स्ट्रीट लाइट वगैरह?
स्ट्रीट, हाँ, बात तो चल रही थी, कई महीनों से चल रही थी। हम लोग भी सुन रहे थे कि लग रहा है स्ट्रीट लाइट, लेकिन अभी तक तो कुछ वैसी लगी नहीं है। वो सिर्फ आश्वासन ही दिया गया है निगम की तरफ से और ज़मीनी स्तर पे कोई काम नहीं हुआ है।
पार्किंग की बात कर रहे हैं तो कई सारे गाड़ियाँ सड़कों पर लगी रहती है,
बिल्कुल सड़क पे ही लगी रहती है, दुकान के बाहर लगी रहती है, दुकान में कस्टमर नहीं घुस पाते हैं, इस तरह से गाड़ी लग जाती है, पैदल चलना मुश्किल हो जाता है शाम के समय में।
जाम की स्थिति उत्पन्न हो जाती है।
वो अगर पार्किंग की व्यवस्था कर दी जाए तो यहाँ पे मेरे ख्याल से आधी परेशानी तो ऐसे ही दूर हो जाएगी।
निगम की ओर से यहाँ पे वेंडिंग जोन भी बैन के बाद चल रहा था, तो क्या कुछ हुआ उसमें भी?
हाँ बिल्कुल, कुछ भी नहीं हुआ उसमें।
सुन रहे वहाँ टावर उवर लग गया है।
बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। और कुछ कब्जाधारी है जो ये सब काम कर रहे हैं। हालांकि सरकारी ज़मीन थी वो तो पब्लिक के लिए होनी चाहिए थी, लेकिन वहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है।
करीब 600 दुकानदारों से निगम को राजस्व की प्राप्ति होती है, लेकिन बाकी बचे हुए करीब 6000 दुकानों से निगम के कर्मी अर्जुन और राम सहित अन्य पैसे की अवैध वसूली करते हैं। हालांकि ये पैसा निगम के जेब में जाता है या कहीं और, ये जांच का विषय है। पार्किंग की जगह को भी निगम द्वारा फिलहाल अलॉट कर दिया गया है। हालांकि उसमें यह शर्त है कि निगम जब भी चाहेगा उन दुकानदारों को वहां से खाली करवा देगा, लेकिन पार्किंग की जगह पर दुकान अलॉट होने के बाद दुकानों के सज जाने से सड़क सकरी हो जाती है और आम लोगों को चलना दुश्वार हो जाता है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार आम लोगों को चलने के लिए कम से कम 3 फीट सड़क जरूरी है। बावजूद नियमों की अनदेखी कर अधिकारियों की मिली भगत से अवैध अतिक्रमण किया जा रहा है और आम जनमानस को इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। अब बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर अवैध अतिक्रमण की जानकारी के बावजूद निगम चुप्पी क्यों साधे हुए है? पार्किंग स्थल पर दुकान अलॉट करवा लोगों को चलने की जगह क्यों छीन रखी है? एक तरफ दुकानदारों से पैसे लेने के बावजूद निगम सुविधा नहीं दे रही है, तो दूसरी तरफ अवैध अतिक्रमण होने के बावजूद भी चुप्पी साधे हुए हैं। नतीजा एसडीएम आवास, अवर निबंधक आवास, अपर समाहर्ता आवास, मध्य विद्यालय सहित अन्य जगहों पर अवैध अतिक्रमण की वजह से जाम की समस्या से लोगों को जूझना पड़ रहा है। बहरहाल पूरे मामले पर जिला प्रशासन किस प्रकार से संज्ञान लेकर कार्रवाई करती है, ये देखने वाली बात होगी। Bureau report, mirror media, Dhanbad.